भगवान कल्कि आ चुके। कलयुग का शुरुआत कैसे हुआ? पांच हजार साल पुरानी बात है। दुनिया के सर्वश्रेष्ठ योद्धा अर्जुन के बेटे अभिमन्यु के बेटे राजा परीक्षित को कली पुरुष ने अनुरोध किया, हमें रहने के लिए जगह दो। कली पुरुष कौन? वही जिसे ईसाई, यहूदी और मुसलमान शैतान या सेटन कहते हैं। पिछले युगों के घटनाएं इस कलयुग के लोगों को जादुई लगते हैं, तो पिछले युग के लोगों को भी इस कलयुग के घटनाएं असंभव और काल्पनिक लगते थे। कनिष्ठ पांडव द्वय नकुल सहदेव ने सपने देखे, भगवान श्री कृष्ण को कहा तो श्री कृष्ण ने उन्हें समझाया कि जो देखा कलयुग में वही सब होने को है। तो नकुल सहदेव को अजीब लगा, ऐसा भी होना संभव है क्या? लोग एक दूसरे से उतना गलत व्यवहार करेंगे? धर्म का क्षय होने से क्या होता है? लोगों का एक दूसरे के प्रति व्यवहार खराब होते चला जाता है। अगर आपको कलयुग से समस्या है, जहां धर्म चार में सिर्फ एक पैर पर खड़े रहती है, तो आपको नर्क में काफी समस्या होगी। नर्क जाने से बचें, अच्छा कर्म करें। मृत्यु शैया पर भीष्म पितामह ने भगवान श्री कृष्ण को कहा, आप तो ईश्वर हैं ना? उनके कहने का तात्पर्य था, क्या ऐसा छल कपट ईश्वर को शोभा देता है?
भीष्म पितामह को छल से मारा गया था। पहले तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा, मैं तो आपका पौत्र हूं। फिर कहा, ये तो आपने कुछ नहीं देखा, कलयुग में तो और क्या-क्या करने होंगे। यानी कि भगवान कल्कि को कलयुग समाप्ति के कार्य के दौरान क्या-क्या करने पड़ सकते हैं। कली पुरुष ने अनुरोध किया, हमें रहने के लिए जगह दो। राजा परीक्षित ने कहा, कहाँ रहोगे? जवाब आया, सोने में रहने दो, पैसे में रहने दो। और हो गया शुरू कलयुग। बाइबल के गॉस्पेल में जिस शब्द का सबसे ज्यादा जिक्र है वो है पैसा। जो इंसान पैसे को सर्वोपरि मानता है वो अपने लिए स्वर्ग के द्वार बंद कर लेता है। पांच हजार साल में पहली बार किसी ने कलयुग समाप्ति का एक रोड मैप लाया है। पुस्तक का नाम है कल्किवादी घोषणा पत्र। उसमें पैसा रहित समाज के निर्माण की बात है। देश रहेगी, समाज रहेगी, अर्थतंत्र रहेगी, लेकिन पैसा नहीं। जो लोग जानते हैं कलयुग कैसे शुरू हुआ, उन्हें समझने में आसानी होगी कि कलयुग समाप्त करने के लिए पैसा रहित समाज का निर्माण क्यों जरूरी है। कलयुग समाप्ति और सत्ययुग के शुरुआत की बात हो रही है और इस बात का जिक्र अलग-अलग धर्म के धर्म ग्रंथों में है। लेकिन आपको बहुत लोग मिल जाएंगे जो उसको गलत समझ रहे हैं। युग के अंत को गलत समझ के धरती का ही अंत कह रहे हैं। कह रहे हैं दुनिया खत्म हो जाएगा। युग खत्म होगा, दुनिया नहीं।
ईश्वर एक हैं, सृष्टि एक तो ईश्वर कितने होंगे? सृष्टि एक तो सृष्टा कितने? ईश्वर कोई प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति नहीं कि भारत का प्रधानमंत्री एक आदमी और अमेरिका का राष्ट्रपति कोई दूसरा आदमी, वैसा तो होता नहीं। इस्लाम 1400 साल पुराना, ईसाई धर्म 2000 साल पुराना, बौद्ध धर्म 2500 साल पुराना, यहूदी धर्म यही कोई 4000 साल पुराना। यहूदी भी और चीनिया भी दोनों कहते हैं कि हम बहुत पुराने लोग हैं, हमारी इतिहास बहुत पुरानी है। कितनी पुरानी? दोनों कहते 5000 साल पुरानी। यानी कि सनातन धर्म के अलावे बाकी प्रमुख धर्म सब के सब इसी कलयुग में पैदा हुए। ईसाई लोगों को आश्चर्य होता है कि हमने मान लिया jesus ही मसीहा हैं, लेकिन यहूदी क्यों नहीं मान रहे? तो 2000 साल पहले यीशु को उनके शिष्यों ने कहा, आप कहते रहते हो ईश्वर ईश्वर, सिखाओ हमें उस ईश्वर को प्रार्थना कैसे करें। तो यीशु ने जो सिखाया वो ईसाई धर्म का सबसे प्रख्यात प्रार्थना है। दुनिया के प्रत्येक देश के प्रत्येक चर्च में प्रत्येक रविवार को वो प्रार्थना करते ही करते हैं कि हे ईश्वर, धरती पर आ जा और सारे धरती का राजा बन जा। यानी कि 2000 साल से दुनिया भर के ईसाई वो प्रार्थना करते आ रहे हैं। वो प्रार्थना यीशु को लक्षित नहीं है, यानी कि उसमें यीशु को नहीं पुकारा जा रहा है। यहूदी इजिप्ट में गुलाम थे। उन्होंने 400 साल तक प्रार्थना की कि हे ईश्वर, हमें इस गुलामी से मुक्ति दिला। उनकी प्रार्थना सुनी गई। वो सारी कहानी आप बाइबल में पढ़ सकते हैं। 2000 साल से ईसाई प्रार्थना कर रहे हैं कि हे ईश्वर, धरती पर आ, सारे धरती का राजा बन।
आप यहूदी को पूछिए, क्यों नहीं मानते तुम यीशु को मसीहा? तो वो कहेंगे, हमें जिस मसीहा का इंतजार है वो सारे पृथ्वी के अकेले राजा होंगे और दुनिया के कोने कोने तक शांति और समृद्धि ले जाएंगे। यीशु राजा नहीं, फकीर था। मरते समय उसके पास संपत्ति के नाम पर फूटी कौड़ी नहीं थी। जिस मसीहा का यहूदी को इंतजार है, उसी के आने के लिए दुनिया भर के ईसाई 2000 साल से प्रार्थना करते आ रहे हैं कि हे ईश्वर, धरती पर आजा और सारे धरती का राजा बन। यानी कि यहूदी को भी और ईसाई को भी उसी एक व्यक्ति का इंतजार है। कल्किवादी घोषणा पत्र में दुनिया के कोने कोने तक शांति और समृद्धि ले जाने का रोड मैप है। काम शुरू हो चुका है। उसको लागू करने के लिए नेपाल को पायलट प्रोजेक्ट देश चुना गया है। कल्किवादी घोषणा पत्र में एक ऐसे अर्थतंत्र की कल्पना है जहां प्रत्येक व्यक्ति के पास काम है, चाहे वो घर के भीतर घर संभाल रही महिला हो चाहे और कोई। प्रत्येक काम का एक ही मूल्यांकन। आपने 8 घंटे काम किए, आपके खाते में 8 घंटे गए, पैसा है ही नहीं। आपको बाजार में जाके कुछ खरीदना है तो किसी चीज का मूल्य रहेगा 2 सेकंड, किसी का 20 मिनट, किसी का 50 घंटा। बेरोजगारी बिल्कुल खत्म, सबके पास काम, बड़े से बड़े शहरों से छोटे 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 गांव तक एक ही लिविंग स्टैंडर्ड। महिला पुरुष समानता, गरीबी नाम की कोई चीज रहेगी नहीं, महंगी खत्म। आज का एक घंटा जितना होता है 10,000 साल पहले भी उतना ही होता था और 10,000 साल बाद भी उतना ही होगा। जिस शांति और समृद्धि का इंतजार यहूदी को है, उसका रोड मैप कल्किवादी घोषणा पत्र में क्यों है और वो सबसे पहले नेपाल में क्यों लागू होने जा रहा है?
बाइबल का सबसे प्रख्यात पुस्तक है गॉस्पेल ऑफ जॉन। उसके प्रथम दफा में ही कहा गया है, यीशु ने स्वर्ग और धरती की सृष्टि की। आप किसी भी हिंदू को पूछ लीजिए, स्वर्ग और धरती की सृष्टि किसने की, तो वो तुरंत बोलेंगे ब्रह्मा। हिंदू जानते हैं और मानते हैं कि विष्णु मानव अवतार में बार बार धरती पर आ चुके हैं। राम भी वही, krishna भी वही और buddha भी वही। उनका दसवां और अंतिम मानव अवतार होना है। उनका नाम रहेगा kalki. जैसे krishna शब्द का अर्थ होता है काला, उसी तरह kalki शब्द का अर्थ भी होता है काला। buddha पैदा हुए तो उनका नाम buddha नहीं था, उनका नाम था सिद्धार्थ गौतम। बुद्धत्व प्राप्त करने के बाद वे buddha बने। उसी तरह कलयुग समाप्त होने से भगवान kalki की भी परिचय स्थापित हो जाती है। लेकिन कलयुग जब समाप्त होगी तब समाप्त होगी। पहले तो एक रोड मैप आएगा, वो आ चुका। एक पुस्तक के रूप में सारी दुनिया को उपलब्ध है। पुस्तक का नाम है कल्किवादी घोषणा पत्र। हाल ही की super duper hit film kalki 2898ad में दिखाया गया है संभाला। हिमालय क्षेत्र में कोई अदृश्य दीवार के पीछे छिपा एक गांव, एक छोटा सा शहर संभाला। वो क्या है? वो एक पांच हजार साल पुरानी भविष्यवाणी को समझने का प्रयास है। भविष्यवाणी है कि जब भगवान kalki आएंगे वो संभल में पैदा होंगे। तो लोग ढूंढ रहे हैं। कहा गया हिमालय क्षेत्र, लेकिन गलतफहमी ये है कि लोग गांव शहर ढूंढ रहे हैं। वो संभल कोई गांव या शहर नहीं, पूरा का पूरा देश है, जहां अमिताभ बच्चन साहब बरसों पहले अपने महान फिल्म के शूटिंग के लिए गए थे। शंभू का देश अर्थात संभल, शंभू का देश अर्थात पशुपतिनाथ का देश अर्थात नेपाल। हिमालय भेग में आज कौन सा देश है जिसका नाम संभल शब्द से बहुत मिलता जुलता है? पाकिस्तान, भारत, भूटान, तो फिर kalki 2898 ad में दिखाया गया है दीपिका पादुकोण का नाम है सुमति। सुमति क्यों? क्योंकि पांच हजार साल पुरानी एक भविष्यवाणी है कि जब भगवान कल्कि आएंगे वे सुमति नाम के औरत के गर्भ से पैदा होंगे, यानी कि मां का नाम सुमति होना है। सुमति शब्द का शाब्दिक अर्थ निकलता है शांति। भगवान कल्कि पैदा हो चुके और उनके मां का नाम शांति ही है। वे मुझे बहुत अच्छी तरह जानती हैं। राम पैदा हुए अयोध्या, krishna मथुरा, buddha लुम्बिनी, kalki मटिहानी। शंकराचार्य बॉर्डर के उस पार बिहार में पैदा हुए। उनका एक अहम रोल रहेगा इस प्रोजेक्ट में, कलयुग समाप्ति वाले प्रोजेक्ट में। भगवान कल्कि जो काम करने जा रहे हैं वो समझना है तो आप अमिताभ बच्चन का kalki 2898 ad नहीं, शाहरुख खान का जवान देखिए। जवान फिल्म में दिखाया गया है काम कैसे आगे बढ़ेगी, जबकि डायरेक्टर एटली या अभिनेता शाहरुख खान ने कोई कल्कि मूवी बनाई ही नहीं। उन्हें भी आश्चर्य होगा ये जान के कि जो फिल्म उन्होंने बनाई वो एक कल्कि मूवी बन गई। भगवान कल्कि संबंधित बारह में से ग्यारह भविष्यवाणी भगवान कल्कि में पूरे हो चुके हैं। उससे उनकी परिचय स्थापित होती है। सबसे महत्वपूर्ण बात तो है काम। कलयुग समाप्ति का रोड मैप जो आया है। क्रिश्चियन कहते Holy Father, Holy Son, Holy Spirit. उन्हें ही हिंदू कहते विष्णु, ब्रह्मा, shiva. यानी कि दुनिया भर के क्रिश्चियन दो हजार साल से भगवान विष्णु को पुकार रहे हैं कि हे ईश्वर, आ धरती पर राज कर। आप हिंदुओं को पूछिए, क्या भगवान विष्णु ने कभी मानव अवतार में धरती पर राजा बन के राज किया है? राजा राम सिर्फ अयोध्या के राजा थे। भगवान कल्कि सारे पृथ्वी के राजा होंगे। दुनिया के कोने-कोने तक शांति और समृद्धि जाएगी।
हिंदू कहते buddha भी विष्णु के अवतार। इस बात को बहुत बौद्ध धर्मावलंबी नहीं मानते, लेकिन वो न मानने वाले प्रत्येक सिद्धार्थ गौतम की कहानी जानते हैं। राजकुमार सिद्धार्थ गौतम को उनके पिता, उनके राजा पिता ने दुनिया के हर संभव सुख सयल दिए ताकि बालक को जोगी बनने का विचार सपने में भी न आवे। लेकिन गौतम जोगी बन गए। उनके पैदा होते ही एक एस्ट्रोलॉजर ज्योतिष आके बोले राजा को कि हे राजन, आपका ये बेटा बहुत विशेष है, या तो ये जोगी बनेगा या तो फिर सारे पृथ्वी का राजा। राजा को तो राजा चाहिए था। पिछले बार जोगी बने, अब की बार राजा बनेंगे। आपने mahabharata टेली सीरियल अगर देखी है तो गौर किया होगा, शुरू में ही एक वाक्य आता है, यदा यदा ही धर्मस्य, यानी कि भगवान श्री कृष्ण गीता में कह रहे हैं, मैं धर्म के पुनर्स्थापना हेतु प्रत्येक युग में आऊंगा। उनके आने का हिंदू समाज पांच हजार साल से इंतजार कर रही है। वे आ चुके। कलयुग समाप्ति का काम शुरू हो चुका। इंडिया का नाम भारत हो चुका। उस भारत का नाम भगवान kalki के नाम पर कल्किस्तान होने जा रहा है। मोदी के बाद जो प्रधानमंत्री होंगे वो भारत के अंतिम प्रधानमंत्री होंगे। वर्णन योगी जी से बहुत मिलता है। वो देश भगवान kalki को सौंपेंगे। वो कल्किस्तान अभी के भारतवर्ष से बहुत बड़ा होगा, उतना बड़ा होगा जितना बड़ा इतिहास में कभी रहा नहीं। मोदी प्रधानमंत्री पद से हटने के बाद kalki प्रोजेक्ट में सम्मिलित हो जाएंगे। कल्किवादी घोषणा पत्र के लेखन में सहयोग करने वाले काठमांडू के दिग्गज अर्थशास्त्री डॉक्टर उमा शंकर प्रसाद नेपाल के मोहम्मद यूनुस हैं।
बांग्लादेश में जिस नाटकीय ढंग से सत्ता परिवर्तन हुई, उससे ज्यादा नाटकीय ढंग से नेपाल में सत्ता परिवर्तन होनी है और डॉक्टर उमाशंकर प्रसाद को नेपाल का राष्ट्राध्यक्ष बनना है और कल्किवादी घोषणा पत्र को नेपाल में लागू करना है। पहले नेपाल, उसके बाद भारत और चीन के रास्ते दुनिया के प्रत्येक देश तक पहुंचना है। नेपाल को विश्वगुरु बनना है। भगवान कल्कि आ चुके, धरती पर हैं। कलयुग समाप्ति का काम शुरू हो चुका। आप भी सहभागी हो जाइए इस युग परिवर्तन के प्रोजेक्ट में।